राम राम सभी को, welcome back to the channel. उम्मीद करता हूँ आप सब अच्छे होंगे। तो ये है hyundai की alcazar। वेरिएंट की बात करें तो एक प्रेस्टीज वाला वेरिएंट है 7 seater के अंदर। इंजन ऑप्शन की बात करें तो मेरे सामने जो खड़ा है ये 1.5 लीटर का डीजल वाला इंजन है। इसी के अंदर आपको 9 डिफरेंट कलर के ऑप्शन मिल जाते हैं। आज जो मेरे साथ है वाइट कलर है। वीडियो स्टार्ट करने से पहले special thanks to royal Hyundai, साथ ही नरेश भैया का, साथ ही कुलदीप भैया का, जिन्होंने कार अपने लिए अवेलेबल कराई है। शोरूम की कॉन्टैक्ट डिटेल्स, एड्रेस सब कुछ आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। साथ ही साथ आप शोरूम पर विजिट करके hyundai के सारे प्रीमियम प्रोडक्ट चेक कर सकते हैं। इसके अंदर आपको दो रिमोट कंट्रोल की मिल जाती है, जिसके अंदर आपको लॉक मिल जाता है और अनलॉक मिल जाता है। तो लॉक अनलॉक पे ऐसा कुछ साउंड करेगा। साथ ही साथ ये मिरर भी फोल्ड हो जाएंगे लॉक पे और अनलॉक पे ही अनफोल्ड हो जाएंगे। यहाँ से इस तीसरे बटन से आप गाड़ी बाहर से स्टार्ट भी कर सकते हैं, बाहर से ही ऑफ कर सकते हैं इंजन को। यहाँ पे इसको होल्ड करके रखेंगे तो आप इसका बूट एक्सेस कर सकते हैं। फ्रंट की तरफ चलेंगे तो यहाँ पे देख सकते हैं आपको एलईडी डीआरएल मिल जाती है। साथ ही साथ इसी के अंदर आपको एलईडी लाइट मिल जाती है हाई और लो बीम के लिए। फ्रंट से ग्रिल जो है आपको काफ़ी बड़ी मिलने वाली है, सेंटर में hyundai का लोगो। इसके फॉग लैम्प की बात करें तो वो भी आपको एलईडी बेस मिलता है और साथ ही साथ इंडिकेटर लाइट है वो आपको हेलोजन बेस मिल जाती है। फ्रंट से गाड़ी का कुछ ऐसा लुक मिल जाता है। टायर प्रोफाइल की बात करें तो इसके अंदर आपको इस टाइप के एलॉय व्हील मिल जाते हैं 17 इंच के, और टायर प्रोफाइल मिलते हैं 215 60 8 17, 17 इंच का आपको एलॉय व्हील देखने के लिए मिल जाएगा डायमंड कट का। यहाँ पे फ्रंट में भी डिस्क ब्रेक मिलते हैं और रियर के अंदर भी डिस्क ब्रेक मिलते हैं। ग्राउंड क्लियरेंस की बात करें तो 200 एम एम का ग्राउंड क्लियरेंस मिल जाता है। साइड क्लियरिंग देख सकते हैं ऑल ब्लैक है आपको। और यहाँ पे जो ग्राउंड क्लियरेंस के लिए यहाँ मिलती है तो यहाँ वाली लाइट क्लियरिंग है जो ये आपको सिल्वर फिनिश में मिल जाती है। साथ ही साथ इसके अंदर आपको एक वेलकम फीचर मिल जाता है। जैसे आप गाड़ी लॉक है आपके पास में आएंगे आप तो इसके मिरर अनफोल्ड हो जाएंगे। यहाँ पे एलईडी आपको इसके अंदर इंडिकेटर लाइट मिल जाती है, इलेक्ट्रिक फोल्ड हो जाते हैं, इलेक्ट्रिक एडजस्ट हो जाते हैं ये मिरर। ये आपको बॉडी कलर मिल जाते हैं। यहाँ पे इसके अंदर आपको डार्क क्रोम मिल जाएगा, देख सकते हैं स्मोकी क्रोम मिल जाता है इसके अंदर। आपको कीलेस एंट्री मिल जाती है। साथ ही साथ अगर बैटरी लो है तो यहाँ से इस ब-, इसको हटाएंगे आप कप को, यहाँ पे इसके अंदर दे रखा है, जिसको हटा के आप इसकी फिजिकल की भी लगा सकते हैं। लॉक अनलॉक कर देते हैं अपन तो ऐसा कुछ साउंड। डोर की बात करें तो इतना वाइड ओपन हो जाएगा फ्रंट डोर, देख सकते हैं डार्क ब्राउन मिल जाता है। इस टाइप का आपको इंटीरियर देखने के लिए मिल जाता है, ड्यूल टोन, 8 वे एडजस्ट मिलती है। को पैसेंजर वाली आपको 6 वे एडजस्ट मिलती है, देख सकते हैं। ये आपको फैब्रिक सीटें मिलती हैं इसी के अंदर, देख सकते हैं। इसके यहाँ पे स्टिचेस मिल जाती है, पूरी फैब्रिक मिलती है। सीट आप अप भी कर सकते हैं, रिक्लाइन भी कर सकते हैं, आगे पीछे भी कर सकते हैं, हेडरेस्ट भी इसके अप एंड डाउन कर सकते हैं। तो ये 8 वे एडजस्ट हो जाती है। यहाँ से आप इसका फ्यूल टैंक ओपन कर सकते हैं, यहाँ से आप इसका बोनट ओपन कर सकते हैं। यहाँ आपको फ्यूज़ बॉक्स मिल जाता है, आइडल स्टार्ट स्टॉप के लिए बटन दे रखा है, ट्रैक्शन ऑफ करने के लिए दे रखा है, लाइट के लेवल सेट करने के लिए दे रखा है। यहाँ पे इंजन स्टार्ट स्टॉप का बटन मिल जाता है आपको। मैं सीट को एक बार पूरा पीछे कर लेता हूँ, फिर गाड़ी के अंदर बैठते हैं। यहाँ पे देख सकते हैं आपके इसके डोर पैनल पे सारे आपको कंट्रोल मिल जाते हैं। वन टच डाउन आपको खाली ड्राइवर साइड मिलते हैं, सारे मिरर के कंट्रोल आप लॉक अनलॉक कर सकते हैं, इलेक्ट्रिक फोल्ड कर सकते हैं। यहाँ से पीछे वाला डोर भी लॉक कर सकते हैं विंडोज़ के। यहाँ पे इसके अंदर स्पेस मिल जाता है। ये पूरा आपको हार्ड प्लास्टिक मिलता है, बट ये आपको पेंट हुआ मिलता है, बट आप दूर से देखेंगे तो काफ़ी आपको अच्छा लगेगा, ऐसा लगेगा नहीं पेंट हुआ हुआ है।
यहाँ पे इसके अंदर आपको इस टाइप से सिल्वर फिनिश मिल जाते हैं। साथ ही साथ इसके अंदर आपको एम्बियंट लाइट भी मिल जाती है, देख सकते हैं आपको चारों डोर के अंदर मिल जाती है। साथ ही साथ आपको यहाँ पे डैशबोर्ड के अंदर भी मिल जाती है। अभी ज़्यादा उजाला हो रहा है तो इसलिए जस्टिफाई नहीं हो पाएगी, बट आपको इसके अंदर एम्बियंट लाइट भी मिल जाती है कंपनी से ही। और इसके कलर जो बात करें तो सिक्सटी फोर डिफरेंट कलर के अंदर आपको इसके अंदर चेंज भी कर सकते हैं। इसके अंदर आपको एट स्पीकर का साउंड सिस्टम मिल जाता है डिसेंट। साथ ही साथ यहाँ पे आपको दो ट्विटर मिल जाते हैं फ्रंट में, और फ्रंट में दो स्पीकर मिल जाते हैं। यहाँ वन लीटर की बोतल रख सकते हैं, छोटा मोटा और सामान रखने के लिए मिल जाएगा आपको। अंदर बैठते हैं अपन तो देख सकते हैं इस टाइप का आपको स्टीयरिंग व्हील देखने के लिए मिल जाता है। यहाँ से आपको फ्लैट मिलता है, यहाँ पे सिल्वर फिनिश। ये सारे आपकी म्यूजिक के कंट्रोल, साथ ही साथ वॉइस कमांड के लिए मिल जाता है, फ़ोन उठाने काटने के लिए। इधर सारे आपके एम I D cluster के कंट्रोल, साथ ही साथ क्रूज कंट्रोल के कंट्रोल मिल जाते हैं। स्टीयरिंग की बात करें तो ये आपको टिल्ट मिल जाता है, साथ ही साथ ये आपको टेलीस्कोपिक भी मिल जाता है। सेंटर में hyundai का लोगो। यहाँ पे आपको इसके अंदर ऑटोमेटिक हेडलाइट मिल जाती है, जिसके आपको सारे बटन्स यहाँ पे दे रखे हैं। आपको इसको ऑटो पे करना है, डीआरएल चालू करनी है, उसके सारे के दे रखे हैं। यहाँ पे आपको फ्रंट और रियर के वाइपर के कंट्रोल मिल जाते हैं। मैं इसका एमआईडी क्लस्टर चालू कर देता हूँ तो ये आपको सेमी डिजिटल मिल जाता है। इसके अंदर सेंटर में आपको पूरा डिजिटल देखने के लिए मिल जाएगा। देख सकते हैं आपको पूरी alcazar बनी हुई आ रही है। बाकी सारे ये एनालॉग हैं आपके आरपीएम के लिए और आपके फ्यूल के लेवल और टेम्परेचर के लिए सारे एनालॉग मिलेंगे। उसके लिए आपको सारे यहाँ कंट्रोल दे रखे हैं, जैसे एवरेज देख सकते हैं आप, इस टाइप से आप किस डायरेक्शन में किस गाड़ी में खड़ी है वो चेक कर सकते हैं इस बटन से। यहाँ पे आप देख सकते हैं। तो इसको टायर प्रेशर मॉनिटर मिल जाता है इसी के अंदर। आप एग्जैक्ट आपके ड्राइवर ने कितना चलाया है, आपके अकॉर्डिंग कितना चलाया है, ड्राइवर इन्फॉर्मेशन ये सारी आपको इसके अंदर मिल जाती है। इसके अंदर आपको फ्यूल वार्निंग भी मिल जाती है, जैसे आपके एक सर्टन लेवल पर डीजल कम हो जाता है और जैसे ही आपकी
Hi, good afternoon. Have a wonderful day. Don't forget to wear seat belt.
और जैसे आपकी गाड़ी स्टार्ट होती है तो एक लेडी बोलती है आपको डोंट फॉरगेट सीट बेल्ट के लिए। तो ये एक यूनिक फीचर है इसके अंदर। यहाँ पे देख सकते हैं एसी वेंट में भी आपको इसके अंदर थोड़ा थोड़ा सिल्वर फिनिश मिल जाएगा टच के अंदर। यहाँ पे पूरा ऐसा कुछ डैशबोर्ड देखने के लिए मिल जाएगा। 10.25 इंच का आपको टच स्क्रीन मिल जाता है, जिसके अंदर आपको Apple CarPlay, Android Auto, USB, aux सारी कनेक्टिविटी मिल जाती है। साथ ही साथ ही वायरलेस भी कनेक्ट हो जाता है। यहाँ देख सकते हैं इसके अंदर नेविगेशन मिल जाता है। आप जैसे आपका फ़ोन लगाएंगे तो एक्यूरेट आपको नेविगेशन के लिए दिखा देगा। तो ये काफ़ी अच्छा टच मिल जाता है इसके अंदर ह्यूज। और टच रिस्पॉन्स की बात करें तो काफ़ी अच्छा खासा इसके अंदर टच रिस्पॉन्स मिल जाता है। ये ब्लू लिंक के लिए मिल जाता है। ब्लू लिंक आपको तीन साल तक ही मिलेगा, उसके बाद आपको एक्सटेंड कराना पड़ेगा। ब्लू लिंक का आपको एक बेनिफिट ये मिलेगा, अगर ब्लू लिंक है तो आप फ़ोन कनेक्टिविटी के अंदर आपकी गाड़ी कहाँ चल रही है, फाइंड my car देख सकते हैं। आप बाहर से ही गाड़ी को स्टार्ट भी कर सकते हैं, बाहर से ऑफ कर सकते हैं। तो आपकी फ़ोन की एप्लीकेशन से ये सारी चीज़ें कर सकते हैं। बट ये आपको तीन साल तक मिलेगा, उसके बाद आपको एक्सटेंड कराना पड़ेगा hyundai से। तो इस टाइप का आपको टच देखने के लिए मिल जाएगा। नीचे आपको सारे बटन्स दे रखे हैं, अगर टच यूज़ नहीं करना तो सारे बटन। इसके अंदर आपको ऑटोमेटिक क्लाइमेट कंट्रोल मिल जाता है सिंगल जोन के साथ में। आपको हीटर और एसी का दोनों काम कर देगा। सारे आपको नीचे बटन्स दे रखे हैं। सर्कुलेशन ऑफ करने के लिए रियर आपको डिफॉगर और फ्रंट डिफॉगर के लिए सारा मिल जाता है। नीचे के साइड में यहाँ पे आपको फास्ट चार्जिंग के ऑप्शन मिल जाते हैं, साथ ही साथ वायरलेस चार्जर मिल जाता है। यहाँ पे एक यूएसबी लगाने के लिए मिल जाता है, यहाँ फास्ट चार्जर का, यहाँ ट्वेल्व वोल्ट का चार्जर लगाने के लिए मिल जाता है। सिक्स स्पीड का आपको मैनुअल ट्रांसमिशन मिल जाता है। मैं आपको एक बार इसके रिवर्स गियर की कैमरे की क्वालिटी चेक करा दूँ तो यहाँ पे alcazar बनी हुई आ जाएगी। यहाँ पे आपको एडेप्टिव गाइडलाइंस के साथ में कैमरे की क्वालिटी मिल जाती है इस टाइप से। तो इसकी ब्राइटनेस आप अब ज़्यादा भी कर सकते हैं आपके हिसाब से। यहाँ एक बटन दे रखा है, आप गाड़ी चलाते चलाते पीछे वाला कैमरा भी ऑन कर सकते हैं।
तो ये गाड़ी स्टार्ट होगी तभी आपका ऑन हो जाता है। यहाँ पे दो आपको कप होल्डर मिल जाते हैं, यहाँ पे आपको हैंड ब्रेक की प्लेसमेंट और इसका हैंड ब्रेक काफ़ी प्रीमियम मिलता है। आप बहुत प्यार से इसका ऐसा लगेगा काफ़ी किसी बहुत ही मतलब प्रीमियम कार में बैठा हूँ जिसका हैंड ब्रेक भी बहुत प्यारा से ऊपर नीचे हो रहा है इसके अंदर। यहाँ आप इसके अंदर आर्मरेस्ट मिल जाता है जो आपको सॉफ्ट लेदर का मिलता है, काफ़ी डीप स्पेस मिल जाता है इसी के अंदर। ये आगे पीछे नहीं होता, एक ही जगह फिक्स रहता है ये। जो ग्लव बॉक्स की बात करें तो ये आपको कूल मिल जाता है, साथ ही साथ डीप भी मिल जाता है आपको। तो यहाँ पे आपको लेदर मिल जाता है पूरा और इधर आपको ये पेंट हुआ हुआ मिल जाता है इसे रबड़ फिनिश के अंदर। तो डैशबोर्ड कुछ ऐसा देखने के लिए मिल जाएगा। इसके अंदर आपको सिक्स एयरबैग मिल जाते हैं, दो आपको आगे, दो आपकी सीट में, दो आपको साइड कर्टन्स के अंदर। इसके अंदर आपको ऑटो डिमिंग ओआर भी मिल जाता है, जिसके अंदर एसओएस के टोइंग के लिए ब्लू लिंक के सारे कनेक्टिव मिल जाती है। ऑटो डिमिंग मिल जाता है आपको, या सनग्लास होल्डर मिल जाता है आपको, या माइक की प्लेसमेंट मिल जाती है जो आपके वॉइस कमांड के लिए। इसके अंदर आपको सातों पैसेंजर के लिए यहाँ पे सीट बेल्ट वार्निंग देखने के लिए मिल जाएगी। यहाँ पे एलईडी लाइट मिल जाती है आपको, जो आपको डोर पे करनी है, चारों चालू करनी है पीछे वाली, तो ये सारे मिल जाते हैं। यहाँ पैनोरामिक सनरूफ का इसके कंट्रोल दे रखा है। ये वन टच आपका ब्लाइंड पीछे चल जाएगा इसके अंदर, और वन टच ही आपका ब्लाइंड भी आगे जाएगा, सनरूफ भी आगे जाएगा। इसी के अंदर आपको एंटी पेज भी मिल जाता है। यहाँ पे इसके अंदर आपको टोल रिसिप्ट के लिए मिल जाता है। इस साइड आपको वेरिएंटेड मिरर मिल जाता है, लाइट नहीं मिलती। आपको पीछे की साइड में इसके अंदर तीन ग्रैब हैंडल मिल जाते हैं, एक इधर, दो आपको पीछे की साइड में मिल जाते हैं। ओवरऑल कुछ ऐसा डैशबोर्ड देखने के लिए मिल जाता है। अब चलते हैं पीछे की साइड में, पीछे कैसा स्पेस मिलता है। और फ्रंट सीट की बात करूँ तो मैंने मेरी हाइट के अकॉर्डिंग सेट कर रखी है, जिस हिसाब से मैं ड्राइविंग पोजीशन इसका चलाता हूँ। एक नीचे डेड पेडल मिल जाता है, तो नी रूम मुझे अच्छा खासा मिल जाता है, फिर भी मैं एक बार सीट आगे कर लेता हूँ। तो देख सकते हैं नी रूम अच्छा खासा मिल जाता है, हेड रूम भी अच्छा खासा मिल जाता है, क्योंकि इसका सनरूफ है जिसके ब्लाइंड के कारण सन, इसका हेड रूम अच्छा खासा मिल जाता है। ऑल दो सीट पूरी अप है तो आप इसको नीचे करेंगे तो और ज़्यादा आपको स्पेस मिल जाएगा। थाई सपोर्ट अच्छा मिल जाता है, कुशनिंग अच्छी मिल जाती है, पीछे से ग्रिप भी अच्छी खासी मिल जाती है फ्रंट सीट के लिए। अब चलते हैं पीछे, यहाँ से करते हैं गाड़ी को ऑफ। तो जैसे गाड़ी ऑफ करेंगे तो इस टाइप का आपको साउंड सुनने को भी मिलेगा इसके अंदर। पीछे वाले जो डोर है उसके अंदर भी आपको इस टाइप का क्रोम देखने के लिए मिलेगा, या यू कनेक्टेड मिल जाता है। तो पीछे वाला डोर इतना ओपन हो जाता है। यहाँ आपको एक विंडशील्ड मिल जाती है जो आपको धूप के अंदर काफ़ी यूज़फुल रहने वाली है, बट इसका चालान है तो आप इसको कुछ सिटीज़ के अंदर चालान है तो कहीं कहीं मत लगाइए, आपके लिए काफ़ी बढ़िया रहेगा, बाकी आपका चालान कर सकता है। उसी टाइप का आपको पीछे की साइड में भी इसके अंदर इंटीरियर देखने को मिल जाएगा पूरा आपको इस टाइप से यहाँ पे ब्राउन, यहाँ पे इसके अंदर ब्लैक मिल जाता है। यहाँ सिल्वर फिनिश या विंडोज के कंट्रोल, यहाँ स्पीकर मिल जाता है, वन लीटर की बोतल, स्पेस देख सकते हैं। पीछे वाली सीटें भी आपको ऐसी मिल जाती है। यहाँ पे आइसोफिक्स चाइल्ड सीट के लिए भी आपको बना हुआ मिल जाता है। अब बैठते हैं अंदर। साथ ही साथ जो फ्रंट सीट की आपको सीट बेल्ट है ये दोनों आपको एडजस्ट मिल जाती है, ड्राइवर को पैसेंजर वाली। इसको करते हैं बंद। तो वास्तव में बिल्ट एंड क्वालिटी मुझे तो बहुत अच्छी लग रही है। ग्लोबल इनकैप के अंदर इसका टेस्ट नहीं हुआ, बाकी जो आप गेट बंद करेंगे तो आपको थर्ड अच्छा खासा मिलेगा।
सीट को देख सकते हैं, मेरी हाइट फाइव इलेवन है, उस हिसाब से मैंने एडजस्ट कर रखा है, तो नी रूम मुझे अच्छा खासा मिल जाता है, थाई सपोर्ट भी मुझे अच्छा खासा मिल जाता है, हेड रूम भी मुझे अच्छा खासा मिल जाता है इसके अंदर। यहाँ एसी वेंट के लिए मिल जाता है, एक फास्ट चार्जिंग का ऑप्शन या फ़ोन रखने के लिए छोटा सा आपको हम्प मिलता है, बट आप पांच पैसेंजर आराम से बैठ सकते हैं, दो आगे दो पीछे, और पीछे अपन बाद में बात करेंगे, तो आराम से आप बैठ सकते हैं, ऐसा कोई प्रॉब्लम नहीं होने वाली है। यहाँ पे इसके अंदर आपको एक लाइट दे दी है एलईडी, और एक उस साइड दे रखी है, तो ये आपको एक आपके नाइट के अंदर आपको बुक पड़े तो उसके लिए काफ़ी यूज़ रहने वाली है। ऐसा कुछ पीछे से डैशबोर्ड देखने के लिए मिल जाएगा। अब चलते हैं पीछे की साइड में, जो इसकी 7 seater है उसके अंदर देखते हैं। तो डोर वास्तव में काफ़ी हैवी है इसके, एक आर्मरेस्ट भी मिल जाता है, बट इसके अंदर आपको कप होल्डर नहीं मिलते, ऐसा कुछ आर्मरेस्ट देखने के लिए मिल जाता है। और इसके अंदर आपकी सीट ये जो है ये आपकी स्लाइडेबल भी हो जाती है, जैसे इसके अंदर यहाँ पे एक बटन दे रखा है, जिससे बटन क्या है जिसको रिक्लाइन करने के लिए मिल जाता है। यहाँ पे एक बटन है जो आपको इसको ऐसे प्रेस करना है तो ऐसे आपकी वन टच के अंदर आपकी पूरी सीट आगे चली जाएगी। अंदर चलते हैं पीछे की साइड में और बैठते हैं कितना क्या स्पेस मिलता है। तो इसके अंदर पीछे के साइड में बच्चा ही बैठ सकता है, बाकी मैं और कोशिश करता हूँ एक बार इसको ऐसे बंद करने की, तो ऐसे लॉक हो जाएगा। अगर ये ऐसे इसको अपराइट रखेंगे तो इसके अंदर थोड़ा सा नी रूम मिल जाएगा, थाई सपोर्ट तो नहीं मिलता है, बट हेड रूम अच्छा खासा मिल जाएगा। यहाँ पे इसके अंदर आपको लाइट दे रखी है एलईडी, और यहाँ पे आपको प्रॉपर एक थर्ड पैसेंजर के लिए यहाँ पे एक सीट बेल्ट और दे रखी है। पीछे की साइड में आपको दोनों पैसेंजर के लिए सीट बेल्ट मिल जाती है, यहाँ आपको एसी वेंट मिल जाता है, एक फास्ट चार्जिंग का ऑप्शन, और यहाँ पे ब्लोअर की स्पीड कम ज़्यादा करने के लिए मिल जाता है। दोनों साइड आपको एक फ़ैन देखने के लिए मिल जाएगा दोनों साइड। यहाँ पे आपको कप होल्डर मिल जाता है स्पेस, तो इधर भी आपको कप होल्डर स्पेस मिल जाता है। पीछे की साइड में आप प्रॉपर दोनों के लिए पैसेंजर के लिए सीट बेल्ट देखने के लिए मिल जाएगी। प्रॉपर दोनों के लिए आपको हेडरेस्ट मिल जाते हैं एडजस्टेबल, तो ये आपके लिए प्लस पॉइंट हो जाता है। बट मेरा माने तो इस टाइप से आप रखेंगे तो आराम से पीछे की साइड में दो बंदे भी बैठ सकते हैं। वापस इसको यहाँ पे एक लीवर है जिसको ऐसे प्रेस करेंगे अपन तो इसकी सीट भी आगे चली जाएगी। तो ऐसे चढ़ने उतरने में तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, बट छोटी हाइट के बंदे आराम से जाएंगे बच्चे तो ज़्यादा ठीक रहेगा। तो आपको चढ़ने उतरने में तो ऐसे कोई प्रॉब्लम नहीं होने वाली इसके अंदर। तो ये सीट जो है आपकी मिडल वाली, ये भी आपको इसके अंदर सिक्स वे एडजस्ट मिल जाती है, तो ऐसे ही रिक्लाइन भी हो जाती है। तो ऐसे ज़्यादा स्पेस भी मिल जाएगा आपको, और ज़्यादा अगर चाहिए तो इसको ऐसा करके और ज़्यादा स्पेस भी ले सकते हैं। अब चलते हैं बूट की तरफ में। देख सकते हैं विंडोज़ एरिया जो है इसके काफ़ी बड़े मिल जाते हैं सारे विंडोज़ एरिया। यहाँ पे इसके अंदर आपको रूफ रेल भी मिल जाती है कंपनी से ही, देख सकते हैं पैनोरामिक सनरूफ। यहाँ पे इसके अंदर शार्क फिन एंटीना भी मिल जाता है। तो आपको डोर जो है काफ़ी एरी फील होगा, ऐसा घुटन जैसा फील नहीं होगा। रियर की टेल लाइट की बात करें तो आपको एलईडी मिल जाती है दोनों के दोनों। यहाँ पर आपको alcazar लिखा हुआ मिल जाता है। कैमरे की प्लेसमेंट आपको यहाँ मिल जाती है। साथ ही साथ रिवर्स में आपको चार पार्किंग सेंसर मिल जाते हैं। इसी के अंदर आपको दो एडजस्ट देखने के लिए मिल जाएंगे, पूरे के दोनों के दोनों आपको फंक्शन मिलते हैं। और स्पेयर व्हील की बात करें तो वो आपको यहाँ मिलती है, और ये एक साइज़ छोटा और आपको स्टील रिम के अंदर मिलता है। स्क्लिट प्लेट देख सकते हैं आपको सिल्वर में देखने को मिल जाएगी, नॉन फंक्शनल आपको रिफ्लेक्टर देखने को मिल जाता है। ये आपको पूरी एलईडी लाइट मिल जाती है। यहाँ पे इंडिकेटर लाइट और रिवर्स लाइट जो है वो आपको हेलोजन बेस मिलेगी।
आपको रियर में आपको वाइपर मिल जाता है, डिफॉगर मिल जाता है, हाई स्टॉप लैंप मिल जाता है, रियर से ऐसी कुछ प्रोफाइल। यहाँ पे आपको बूट एक्सेस करने के लिए बटन दे रखा है, तो ऐसा कुछ ओपन हो जाएगा आपको बूट। बूट स्पेस की बात करें तो आपको बूट स्पेस तो थोड़ा कॉम्प्रोमाइज़ करना पड़ेगा, बट आपको ये ज़्यादा फ़ायदेमंद ये रहेगा, ये सीटों को आप फ्लिप कर देंगे तो और ज़्यादा स्पेस हो जाएगा। फिर भी आपको एक डिसेंट अमाउंट का स्पेस मिल जाता है, 180 लीटर का बूट स्पेस मिल जाता है। यहाँ पे एक इसके अंदर आपको लाइट मिल जाती है, हेलोजन बेस, यहाँ पे आपको हुक मिल जाते हैं, आपको कुछ सामान रखना है तो, तो ऐसा कुछ आपको यहाँ मिल जाता है। ये पूरा पैक मिल जाता है। यहाँ पे आपको लीवर दे रखा है, इसको ऐसे क्लोज कर सकते हैं। तो ऐसे कुछ प्रोफाइल रियर से। और फ्यूल टैंक की बात करें इसके डीजल की, तो 50 लीटर का आपको डीजल के अंदर इसके अंदर टैंक मिल जाता है। इस साइड से ऐसी कुछ प्रोफाइल देखने के लिए मिल जाती है। और मैं एक बार अब गाड़ी का हुड ओपन कर देता हूँ प्रॉपर, फिर इसके इंजन की बात करते हैं अपन। हुड ओपन होने के बाद यहाँ पे देख सकते हैं आपको इंसुलेशन मिल जाता है। इस टाइप का आपको 1.5 लीटर का डीजल सीआरडी वाला इंजन मिल जाता है, डीजल वाला, जो मैक्स पावर प्रोड्यूस करता है 113 बीएचपी, मैक्स टॉर्क जो प्रोड्यूस करता है 250 न्यूटन मीटर टॉर्क। एआरआई ने इस गाड़ी का एवरेज जो क्लेम करा है डीजल के अंदर वो करा है 20.4 किलोमीटर का। ये फ्रंट व्हील ड्राइव मिल जाती है।